मुंबई बीजेपी दफ्तर में दिवेंदर पर्णवीस का हुआ स्वागत तो आपको बता दे कि लगातार जिस तरह से सियासी का विकरण बढ़र रहे थे और आज बड़ा उलट पेर के साथ बीजेपी दफ्तर में दिवेंदर पर्णवीस का स्वागत बीजिपी कारे करताओं की ने किया है बीजिपी दफ्तर में बोले दिबिन्द पर्णवीस मोधी है तो मुम्किन है मजबूत और अस्तिर सरकार देंगे सरकार पूरे पात साल चलेगी पर्णवीस ने आज सिंपत की शपत ली है तो आपको बता दे कि करण राज जो समीकरन ब सियम के तौर पर शपत ली है तो दिब्टी सियम आजीद पवार तो चाचा सपना देख रहे थे लेकिन उस सपने का खेल बिगाड़ा भतीजे ने और अजीद पवार दिब्टी सियम तो सरकार पूरे पात साल चलेगी देविंदर पर्णवीस ने का कि पियम मोधी है तो पकली मुंबई बीजेपी दफ्तर वो पहुंचे जहां पर देविंदर पर्णवीस का बीजेपी कारिकरताओं ने स्वागत किया तो जश्न का माहूल बीजेपी कारिकरताओं में और देविंदर पर्णवीस भी इस जीद से गदगद नजर आए और इस दोरान उनोंने कहा कि पिये मोदी है तो सब मुम्किन है सरकार पूरे पांच साल चलेगी और अब जिस तरह से सरकार का गठन आपर हुआ है हाला कि 30 तारिक को बहुमत साबित करना होगा बीजेपी को क्योंकि अभी विपार्च उसे विदायक है जो कमी बने हुए है और ऐसे में देखना होगा कि बहुमत कैसे साबित किया जाता है हाला कि बीजेपी दावा कर रही है कि कुछ अन्य विदायक दल जो विदायक है वो भी संपर्क में है तो मजबूत और असर सरकार देंगे दिविंदर पढवीस का ये कहना पीम है तो सब मुम्किन है और सरकार पूरे पांट साल चलेगी तो कहीं न कहीं अब तक का ये सबसे बड़ा राजनतिक उलट पेर के तौर पर देखा जा रहा है